बाईयों और बेहनों आज यहां अजमेर आने से पहले मुझे तिर्थ राज पुश कर जाने का सवभागे मिला हमारे सास्त्रों में ब्रह्मा जी को स्रिष्टी का रचईता कहा गया ब्रह्मा जी के आशिरवाद से आज भारत में नव निर्मान का दौर चल रहा है केंद्र में भाजपा के नेत्रुत्व वाली एंडिये सरकार के नव साल भी पूरे हो गए भाजपा सरकार के नव साल देश वास्यों की सेवा के रहे हैं भाजपा सरकार के नव साल सुसासन के रहे हैं भाजपा सरकार के नव साल गरीब कल्यान के लिए समर्पित रहे हैं साथियों देश ने दोहजार चौदा में सबका साथ सबका विकास के नए संकल्प का आवान किया था इस संकल्प में राजस्थान ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है आप याद कीजिए दोहजार चौदा से पहले देश में क्या स्थिती थी पूरे देश में जनता प्रस्टाचार के विरद सडक पर उत्री हुई थी बड़े बड़े शहरों में आए दिन आतं की हमले होते थे कॉंग्रेस सरकार सीमा पर सडके बनाने से भी डरती थी महिलाओं के विरूत अपराद चरम पर थे प्रदान मंत्री के उपर सूपर पावर थी कॉंग्रेस सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी निर्णय होते नहीं थे नीतियां चौपर थी निवेशक निरास्ते युवाओं के सामने अंदकार था जनता से वोट लेकर कॉंग्रेस जनता को ही कोस रही बाई और भेनों गोर निरास्ता के इसी माहोल को 2014 में आपने एक वोट से विकास के विश्वास में बदल दिया आज देखिए पूरी दुनिया में भारत का यश्गान हो रहा है आज दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्स ये बोल रहे हैं कि भारत अती गरीबी को अती गरीबी को समाप्त करने के बहुत नीकट है साथियों आखिर ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे इसका जवाब है सबका साथ सबका विकार इसका जवाब है बंचीतों को वरियता झाल